दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सुभी को लाइन इडाव फॉस्टी यूट्यूब चैनल वे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस अब्रेट के बारे में जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं किसी भरती सम्मधित कोई भी जान कई होती है आप सु वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइकन को दबा लें जैसे कि आपको रियल आथेंटिक जानकारी मिलती रही शुबात करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में उत्तर पतेस के अंदर दिये दिये करके नोक्री लेना काफी जादा मुश्किल होता जादा है क्योंकि सरकारी इनोक्यों के विग्राबन जारी तो होते हैं लेकिन ऑपार दने वाला ओभरतियों कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिला उत्तरप्रदेश की एक और भरती के बारे में जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि अगर बात की जाए लेकपाल भरती को लेकर जब से परडाम जारी हुआ है तभी से कहीने के यह आप सभी के सामने चर्चाओं का विशे बना हुआ है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे अव्यतियों को पास कर दिया गया जिन पर आरोप लगे है कि उन्होंने नकल करेके परिक्षा पास की है नकल करते हुए STF के माध्यम से पकड़ा गया है इतना सब कुछ हो जाने के बाब जूद भी जब उनको यहां पकड़ा ही गया तो उनके खिलाब कारेवाई क्यों नहीं देखने के लिए मिली और अगर कारेवाई की गई थी तो उनका परड़ाम कैसे जादी किया गया दोनों ने सवाल करेने की काफी ज़्यादा महत्पूर है और इसका जवाब अच्छी बात दिये है कि उत्तर बदेस अधिना सेवा चैन आयूक के पास नहीं है क्योंकि वो अभी भी नीद में है यहां पर अगर बात की जाए चार स्रीट दायर की गई तो रिपोर्ट क्यों नहीं बेजी गई आयूक को आयूक कहता है कि हमारे पास में उस नकलची को लेकर हमारे पास कोई भी रिपोर्ट नहीं बेजी गई अब जब उनकी चार्ज स्रीट उनकी खिलाब दाखिल होई है तो रिपोर्ट क्यों नहीं बेजी गई मतलब कि पूरा का पूरा प्रबंतन्त नहीं मिला हुआ है आयोग कालेवाई करना नहीं चाहता क्या उसने ऐसे जानकाई नहीं देखी थी सब्सक्राइब से चलो ठीक है वो चार्ज स्रीट का इंतिजार करें थे तो परिक्षा केंदों के माध्यम से क्यों नहीं किया गया और भी बहुत साइज सवाल है जो कि आप सभी के सामने हैं लेकपाल मुख्य परिक्षा 2021 में नकल करते पकड़े गई रितु सिंग के पास होने का प्रक्रण जिला प्रशासन के सवालों के गेरे में हैं सवाल ये है कि प्रक्रण सामने आने के बाद भी इस संबंद में रिपोर्ट क्यों नहीं वेजी गई आयोग इसलिए घेरे में हैं क्योंकि जाच के दौरान फुलिस की और से पत्र चार किये जाने के बाद भी मामले को संग्यान में क्यों नहीं लिया गया क्योंकि जाच के समय बहुत साइज जानकाई STF की माद्यम से मांगी जाती है किसी अभियती के बारे में तो क्या वो उसका आधार कार्ड बनाने के लिए मांगते हैं कि वोटर एडी कार्ड बनाने के लिए निशित तोर पे जब STF किसी की जानकाई मांग रही है तो कोई ने कोई तो बात होगी अब आयोग को तो लगा कि कोई बात नहीं उन्होंने मांगी है तो हम दे देते हैं और हमारा काम से परड़ाम जारी करना है इससे पता चलता है कि या तो प्रबंतन्त सो रहा है अगर सो रहा है तो ये बहुत बुरी बात है और अगर जाके भी ये काम कर रहा है तो ये उससे भी बरी बात है नीचे लिखा हुआ है कि एक दिन पहले लेकपाल बरती परीक्षा का परड़ाम गोशित हो जाने के बाद सामने आया था कि आरोपी यितु सिंग उत्तीन हो गई है 31 जुड़ाई 1222 को करे लिके चेतना गर्ल सिंटर कॉलेज में वह नकल करते पकड़ी गई थी इसके बाद वह फरार हो गई पुलिस उसे ग्रफतार नहीं कर सकी उसकी ग्रफतारी को लेकर कोट से रहात मिल गई करीब एक महीने पहले आरोपी अब्यरतीन समयत आठ लोगों के खिलाब 4 स्विट दाति की गई और परड़ाम उत्तीन कोशित होने के मामले के एक दिन पहले ही चर्चाव में आया सूत्यों का कहना कि ऐसा होनी की बज़े प्रशास्निक अपसरों की लापरवाई है जो भी हो सीधे तोर पे इनको कहने की फायर कर देना चाहिए ऐसे अधिकारी होना बिलकुल कहने की आपके वविश्य के लिए खतर नाक है क्योंकि यह लापरवाई नहीं है यह पूरे तर क्रीव यादव की बात की गई तो उन्होंने साफ कह दिया कि रिपोर्ट केंद्र प्रवंदन को भेजी जानी चाहिए थी जब उनसे पूछा गया कॉलेंस प्रवंदन किसके लाप बंदान चाहिए में तो उन्होंने बताया कि उसके बाद ही उनको जेल बेज दिया गया थ कीजार ही है क्योंकि बहुत सारे ऐसे अव्यत ही है जो कि हमने देखा हुआ था वो उसको कुछ उसके खिलाब कोई कारवाई नहीं हुई पता नहीं इतने तो कैसे होंगे जो कि कहने की परीक्षा गेंदर धादली की होंगे लेकिन आपको तो पता ही नहीं है चलिए बात कर ल चाहतों को मिलेगा मौका और उसी की नीचे वाली लाइन में आपको जानका ही देखने के लिए मिलेगी कि निकाय चुनाब के बाद समूगा के पदों के लिए शुरू होंगी भरतियां अब हम थोड़ा सा और नीचे जाए तो लिखा हुआ है कि यूपी में समूगा के भरतियों के लिए अच्छी खबार है उत्तर प्रदेश अधीना सेवा चैन आयोक के माध्यम से निकाय चुनाब के बाद भरतियों के विध्यापन निकालने की प्रकिया शुरू करने जा रहा है सबसे पहले कनिक शायक पदों के लिए भरति का विध्यापन जारी किया साल के अंत तक सभी रिख्थियों के आविधन लेनी की तैयारिये में इसमें विविविन विवाहों के अगर बात किया भरतियों के प्रस्थाब मिल चुके हैं वह इन पदों पर पदबार अलग-लग कर रहा है और इसके बात में इन भरतियों को लेकर जो विध्यापन हो ज लेकिन जो बहुतियों के बारे में जानकाई दी गई निकाय चुनाब के बारे में बिग्याबन जारी वह आपको कि यूपी टीजडी पीजडी परीक्षा को लेकर 4163 पर इसके लिए आविदन मांगे गए थे अब उसके बारे में कुछ विवर्ण यहां से जारी किया गया है कि कितने अभ्यादी आपको देखने के लिए मिलेगे माद्यमिक स्कूलों के अंदर सिख्षकों की अगर बात की कि त्यारी माद्यमि सिच्छा सिवा चैन बोड की थी उम्मित थी कि चैन प्रकिया 2023 में नई सथ से शुरू होने से पहले खतम हो जाएगी लेकिन ऐसा नहीं हो पाया अगर बात की जाए माद्यमिक सिच्छा सिवा चैन बोड की तरब से प्रदेश के स्कूलों में टीचर्स प्रबक्ता की बात कीज़ाएं तो PGT इनके लिए आविदन किये गए थे प्रबक्ता के अंदर लगभग साढेचालाग अभयतियू ने आविदन किया है और PGT के अंदर अगर बात कीज़ें इसको एल्टी गिट कह सकते हो आठ आध लाक उनेटर Hanım अभ्यर्थी उन्हें आफिदिन किया है अंदाजा लगा कर देगे कितना बड़ा competition देखने के लिए मिलेगा जहां पर PGT के अंदर पदों की संक्या सिफ 600 के आसपास है वहां पर साड़े चार लाग अभ्यर्थी और जहां पर पदों की संक्या प्रात्मिक सिफ्षक भर्थी को लेकर विग्यापन काफी लंबे समय पहले जादी किया गया था और आज तक यह भर्थी पूरी नहीं हुई है 2460 को लेकर मामला कोट चला गया मामला बहुत छोटा सा है कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है 2460 के अंदर क्या हुआ था कि 75 जिलों मैंसे 24 जिले ऐसे जिनके अंदर रिक्त पद नहीं थे तो उनको लेकर कहा गया कि आप किसी दूसरे जिले के अंदर आविदिन करेंगे लेकिन जहां पर पद थे वहां के अब बेर्टी कोट चले गया और यह कह दिया कि भाई हमें प्रात्मिक्ता दी जाए तब से लेकर अब तक इस मामले पर इस्टे लगा हुआ है और यह प्रोसेस आगे नहीं बढ़ा अगर बात की जाए तो सिर्फ दो दिन के अंतर की विज़े से साड़े च्छे हजार जो सिच्छे कंफ प्रमोशन से चूख जाएंगे तो वहीं दूसी तब बारे हजार चार सो साथ के अगर बात की जाए अभी भी यह मामला लंबित है लगवग पांस से च्छे हजार ऐसे अभ्याद ही जिनको अभी नोकरी मिल सकती है लेकिन ना तो सर हो शेस हैं को जाने को जाने के सरकार के माध्यम से मन बनाया गया था तयाइया की गई थी लेकिन पट्ना हाई को माध्यम से उनकी इंतियाईयों को लेकर फिलाल रोक लगा दी गई है कोड ने राजी सरकार को जाती आधाई सर्वे त्वंत बंद करने का आधिश दिया है साथी सुनिश्चित करने को कहा है कि एकत किये डाटा स्वक्षित रगा जाए जैसे किसी हाल में अंतिम आधिस पारि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाले मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में तिल देन टेकेट टटा बाबाई थैंक यू थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो